हेलो बच्चों, let's read the question first. The question says pick out the correct statement. तो हमें यहाँ पे करेक्ट स्टेटमेंट बताना है कि कौन सा करेक्ट स्टेटमेंट है। नंबर वन हमें दिया हुआ है synapsis of homologous chromosome takes place during prophase one of meiosis. तो बच्चों ये बिल्कुल सही है, Synapsis ऑफ homologous chromosome आपको प्रोफेज वन में देखने को मिलेगी meiosis के। तो प्रोफेज वन में भी ये कौन से स्टेज में देखने को मिलती है आपको? प्रोफेज वन में ये आपको देखने को मिलती है जाइगोटीन में, जाइगोटीन में। तो ये भी करेक्ट, ये करेक्ट स्टेटमेंट है। सेकंड देख लेते हैं, Division of centromere takes place during anaphase one of meiosis. तो बच्चों ये जो है वो गलत स्टेटमेंट है। एनाफेज वन में meiosis में आपको क्या देखने को मिलता है? Separation of homologous chromosome. यहाँ पर क्या होता है? Homologous सेपरेट होते हैं, गलत हो गया। Spindle fibre disappear completely in telophase of mitosis. तो बच्चों ये बिल्कुल सही है, स्पिंडल फाइबर आपको डिसअपियर होते हुए दिखेंगे टीलो में mitosis. तो अगर हम फोर्थ देखें तो fourth nuclei reappear in at telophase one of meiosis. तो meiosis में बच्चों क्या होता है, meiosis के telophase में जो न्यूक्लियोलाई है वो रीअपियर होती है, और यहाँ पर रीअपियर लिखा हुआ है तो ये रीअपियर होती है। और इसके साथ साथ और क्या क्या रीअपियर होता है? Endoplasmic reticulum, Golgi body, nuclear envelope, nuclear envelope and nucleolus या न्यूक्लियोलाई भी बोल सकते हैं क्योंकि वो प्लूरल है और न्यूक्लियोलस इज अ सिंगुलर। तो ये रीअपियर होते हैं और ये डिसअपियर कब हुए होते हैं? ये सारे डिसअपियर होते हैं लेट प्रोफेज में। तो ये स्टेटमेंट भी बिल्कुल सही है। अब हमें करेक्ट बताना है बच्चों कि करेक्ट स्टेटमेंट कौन से होते हैं। तो करेक्ट स्टेटमेंट है हमारा one, three and four, two नहीं है। तो यहाँ पर हमारे पास यहाँ पे वन ओनली दिया है, ये भी गलत है, थ्री ओनली दिया है तो ये भी गलत है, वन एंड टू दिया है तो ये भी गलत है, और डी ऑप्शन हमारा इस हिसाब से राइट है क्योंकि वहाँ वन, थ्री एंड फोर दिया है। Option D is our correct answer बच्चों। होप आप लोगों को ये सोल्यूशन समझ आया होगा। Thank you, all the best.